नमस्कार दोस्तों यह वीडियो उन सभी के लिए है जिसे इंग्लिस देखते ही डर लगने लगता है जैसा कि यह स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आप अंग्रेजी में लिखा हुआ है और बहुत सारे लोग जो अंग्रेजी नहीं पढ़े लिखे हैं या जिसको अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है तो वो अंग्रेजी देख करके ही घबरा जाते हैं बहुत सारे अश्टूडेंट को भी अंग्रेजी पढ़ने में दिक्कत आता है वो सारे टीचर को भी कभी कभी कोई word meaning नहीं याद होने करण वो नहीं पढ़ पाते हैं, इसका मतलब नहीं समझ पाते हैं लेकिन आज के वीडियो में हम एक ऐसा चीज बताएंगे जिसके द्वारा आप किसी भी अंग्रेजी में लिखा हुआ को आसानी से पढ़ सकते हैं अग्रेजी में आपको word meaning याद नहीं है और इसको आपको पढ़ के अपनी मातरी भासा में समझना है तो आप क्या करेंगे आप किसी दूसरे को पढ़ने के लिए देंगे या तो छोड़ देंगे या तो dictionary के मदद से इसको पढ़ने को प्यास करें किसी भी अस्तिती में क्या होगा कि बहुत सारा समय लग जाएगा तो इससे बचने का तरीका क्या है क्या कोई ऐसा उपढ़ नहीं है जिससे की अंग्रेजी में लिखाओ आसाणी सब पढ़ सके ऐसा उपढ़ है दोस्तों आज उसके बारे में बात करते हैं तो चलिए देखते हैं कि जो लिखा हुआ स्क्रीन पेस का हिंदी हम कैसे जानेंगे तो सबसे पहले कि मैं कुछ दिखा देता हूं यह देखिए आ गया है अब जैसे देखिए इसमें English Hindi लिखा उपर में अब जैसे यहाँ पर कुछ लिखा हुआ उपर कुछ लिखा हुआ यह पर कुछ लिखा हुआ इसको पर रखते हैं हिन्दी करना बैबाट तो बस इतना ही करना होता पढ़ने के लिए चंद सकेंड का बात है आपके पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए और उसमें नेट कनेक्शन होना चाहिए इसे क्या होगा दोस्तों कि आप कहीं भी कुछ लिखा हुआ रहेगा असानी सिसको पढ़ सकते हैं चलिए तो वह लिखा कि एक्सपोर्ट का यहां से आप जिसे कोई चीज लिखा हुआ यहां से इसको अस्पोर्ट कर लिजिए अब यह इसमें आ गया मुल में लिखा हुआ अब इसको क्या किजिए कि फिंगर से जो है इसको हाइलाइट कर दीजिए और जैसे हाइलाइट करते हैं देखे क्या होत इस तरह से कहीं भी कुछ लिखा हुआ रहे चाहे मुवाइल में लिखा रहे चाहे कहीं पर भी डिबा पर कहीं भी किताब में लिखा रहे उसको आप आसानी से हिंदी में करके पड़ सकते हैं इससे आपको अंग्रेजी नहीं आती है तो कोई दिक्कत नहीं होगा कोई गलानी महसूस नहीं होगा आप आसानी संग्रेजी पढ़ सकते हैं इसमें और भी बहुत सारे option हैं तो यह सब करेंगे कैसे यह किस एप से करते हैं बस एक application को download करना होगा और इसके दोरा आप यह सब कुछ कर सकते हैं तो चलड़ी देखते हैं कैसे होता है इसके लिए आपको चल जाना है Google Play Store में इसके लिए आपको क्या करना है Google Play Store में चले जाना है और इससे परली मैं बता दू कि अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजेगा क्योंकि हमारे चैनल पर आपको useful जानकारी मिलती रहती है जो आपको काम आ सके तो चलिए देखते हैं क्या करना यहां पे search करना है Google Translate लिखना है Google Translate यह application है दोस्तों इसका नाम तो आपने सुना होगा लेकिन इसका यूज नहीं करते होंगे तो इसको यहां पर install लिखा हुआ मिलेगा इसको आप इंस्टॉल कर लेंगे और सारा जो भी मैंने बताया वो सब इसमें है तो यहां मैंने कर दीजेगा एक अच्छा सा प्यारा सा कोमेंट कर दीजेगा और हमारे साथ जूरे रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद्ट